जय हिंद, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप सभी लोग मस्त होंगे और अपने तैयारियों में व्यस्त होंगे। तो आज के इस वीडियो में हम आपको सामाजिक विज्ञान परीक्षा के लिए इतिहास का छपने वाला प्रश्न बताने वाले हैं और इसमें इतिहास का कुल सत्रह सब्जेक्टिव प्रश्न बताने वाले हैं। इसी से आपके पेपर में प्रश्न रहने वाला है। इसमें हम लोगों ने सिर्फ इतिहास के क्वेश्चन को ही कवर किए हैं। तो चलिए बिना समय को गवाए सभी प्रश्नों को देख लेते हैं। राष्ट्रवाद से आप क्या समझते हैं? तो राष्ट्रवाद क्या है? तो सामान्य अर्थों में राष्ट्रवाद का अर्थ अपने राष्ट्र के प्रति सोच और लगाव की भावना का विकास करना है। दूसरे अर्थों में राष्ट्रवाद एक ऐसी भावना है जो किसी विशेष भौगोलिक, सांस्कृतिक, सामाजिक परिवेश में रहने वाले लोगों में एकता की वाहक बनती है। देखिए, इसका अगर सामान्य अर्थ में हम आपको परिभाषा बताएं तो राष्ट्रवाद का शाब्दिक अर्थ होता है राष्ट्रीय चेतना का उदय, जिसमें किसी विशेष भौगोलिक, सांस्कृतिक या सामाजिक परिवेश में रहने वाले लोगों में जो है ना देश के प्रति प्रेम जगाता है, उसी को हम लोग राष्ट्रवाद कहते हैं। इतना भी लिख दीजिएगा तो आपका क्लियर हो जाएगा पूरा। उसके बाद दूसरा प्रश्न है कि मेटरनिख युग क्या है? तो मेटरनिख युग आपको लिखना है। ये प्रश्न मोस्ट इंपोर्टेंट है कि मेटरनिख ऑस्ट्रिया का चांसलर था, राजकुमार था, ये भी कह सकते हैं। वियना कांग्रेस या सम्मेलन के द्वारा यूरोप में नेपोलियन युग का अंत हुआ और मेटरनिख युग की शुरुआत हुई। मेटरनिख घोर प्रतिक्रियावादी था तथा राष्ट्रवाद एवं गणतंत्र का विरोधी था। 1848 की क्रांति के द्वारा मेटरनिख युग की समाप्ति हो गई। तो इसमें पूछा गया मेटरनिख युग क्या है, तो जब नेपोलियन का युग समाप्त हुआ तब मेटरनिख युग का आगमन हुआ। इसमें मेटरनिख ऑस्ट्रिया का चांसलर था, ये ऊपर में एक पॉइंट लिखना है। और उसके बाद लिखना है कि जब नेपोलियन के युग का अंत हुआ तो मेटरनिख के युग का आगमन हुआ। मेटरनिख जो है ना वह खूब प्रतिक्रियावादी था, घोर प्रतिक्रियावादी था और राष्ट्रवाद एवं गणतंत्र का वह विरोधी था। मतलब वह देश के हित में कार्य नहीं करता था, वह घोर प्रतिक्रियावादी था, राष्ट्र के विपरीत कार्य करता था। और 1848 की क्रांति के बाद जो है मेटरनिख का युग समाप्त हो गया था। तीसरा प्रश्न है कि जर्मनी के एकीकरण की क्या क्या बाधाएं थी या बाधाएं क्या थी? तो जर्मनी के एकीकरण में निम्नलिखित प्रमुख बाधाएं थी। ये मोस्ट इंपोर्टेंट है, ये आप एक बार ध्यान रखिएगा। ये प्रश्न जो याद करने में उतना परेशानी नहीं होगा कि इसमें जो ना लगभग 300 छोटे छोटे बड़े राज्य थे, पहला इसका कारण था। दूसरा है कि इन राज्यों में व्याप्त राजनीतिक, सामाजिक तथा धार्मिक विषमताएं थी। विषमताएं मतलब विभिन्नताएं था। फिर है राष्ट्रवाद की भावना का अभाव था, इसमें राष्ट्रवाद की भावना ही नहीं था, राष्ट्र से किसी व्यक्ति को लगाव ही नहीं था। फिर है राष्ट्र ऑस्ट्रिया का हस्तक्षेप, मतलब ऑस्ट्रिया जो था उसका हस्तक्षेप हो गया था। उसके बाद पांचवा है कि मेटरनिख की प्रतिक्रियावादी नीति, जो मेटरनिख था उसकी जो घोर प्रतिक्रियावादी नीति था वह राष्ट्र के लिए जो ना हानि पहुंचाया। तो इस तरह से जो ना इसका आपको आंसर लिखना था जर्मनी के एकीकरण में प्रमुख बाधाएं। जर्मनी का एकीकरण होना मतलब वह जो स्वतंत्र होने के लिए, एकीकरण होने के लिए उसका कौन कौन से बाधाएं थी, तो ये पांचों उसका कुल बाधाएं था।
कि जो है ना वह लगभग जर्मनी बहुत सारे छोटे छोटे टुकड़े में बट गया था उसका राज्य, जिस कारण से उसमें एकता ही नहीं था। एकता नहीं रहेगा तो उसका एकीकरण कैसे होगा, स्वतंत्र कब होगा? जैसे भारत में जब एकता आया, सभी लोग एकजुट हुए तभी स्वतंत्र हो पाए। उसी प्रकार से वहाँ के लोगों जो है ना सभी को राज्य में बट गया था और उन राज्यों में सभी में था विभिन्नताएँ था, सब अलग अलग धर्म को मानते थे। तो इस तरह से उसमें लगा जो है एकता ही नहीं था। फिर है कि राष्ट्रवाद की उसमें भावना का अभाव था, कोई भी राष्ट्र से प्रेम नहीं करता था। फिर ऑस्ट्रिया का हस्तक्षेप हो गया था और मेटरनिख की प्रतिक्रियावादी नीति भी जर्मनी के एकीकरण की प्रमुख बाधाएँ थी। फिर है समाजवाद क्या है, तो समाजवाद आपको लिखना है, समाजवाद एक ऐसी विचारधारा है जिसने आधुनिक काल में समाज को एक नया आयाम दिया। समाजवाद उत्पादन में मुख्यतः निजी स्वामित्व की जगह सामूहिक स्वामित्व या धन के समान वितरण पर जोर देता था या एक शोषण उन्मुक्त समाज की स्थापना करना चाहता था। तो इसमें आपको इसका परिभाषा इस तरह समझना है कि यह एक ऐसी विचारधारा है, यह एक विचारधारा है समाजवाद, जिसमें क्या करता है कि आधुनिक काल में समाज में एक नया आयाम, एक नया रूप देना चाहता है कि जो समाज में उत्पादन का मुख्यतः जो निजी स्वामित्व है, किसी खास व्यक्ति कोई विशेष कार्य पर उसका अधिकार है तो उसके जगह सामूहिक कार्य मतलब सभी व्यक्तियों का सार्वजनिक हो जाना चाहिए, उस पर सभी व्यक्तियों का हक होना चाहिए और जो धन का जो वितरण है वह सभी पर समान होना चाहिए। मतलब जो अमीर व्यक्ति हैं उस ज़्यादा धन कमा लिया है तो वो गरीबों पर जो है ना समान रूप से धन का वितरण करे, उसका भलाई करे। इस जो है ये ऐसी ही विचारधारा थी और यह एक शोषण उन्मुक्त समाज की स्थापना करना चाहता था समाजवाद की विचारधाराएं। उसके बाद देखिए रूसी क्रांति के किन्हीं दो कारणों का उल्लेख करें। तो रूसी क्रांति के किन्हीं दो कारण निम्नलिखित है आपका। रूसी क्रांति के दो महत्वपूर्ण कारण थे, सामाजिक और आर्थिक। रूसी समाज के बहुसंख्यक किसान वर्ग की स्थिति अत्यंत दयनीय थी। मजदूर तथा श्रमिक भी शोषण के शिकार थे। अतः किसान मजदूर किसान मजदूर जारशाही मतलब वहाँ के रूस के सम्राट को ही जार कहा जाता था, के विरोधी बन गए। रूस की आर्थिक स्थिति भी दुर्बल थी। कृषि तथा उद्योग का समुचित विकास नहीं होने तथा युद्धों में रूस की आर्थिक स्थिति दयनीय हो गई। बेरोजगारी और गरीबी बढ़ गई, जिससे क्रांतिकारी भावना को बल मिला। तो रूसी क्रांति का दो कारण में आपको लिखना है कि यहाँ के किसानों की दयनीय स्थिति, जो किसान था उसकी स्थिति दयनीय हो गई थी, मजदूर जो है और श्रमिक जो है वह शोषण के शिकार होने लगे थे। और दूसरा में लिखना है आर्थिक स्थिति भी दुर्बल थी, मतलब वह धन दौलत से भी बहुत ही पीछा था और कृषि और उद्योग के लिए समुचित विकास नहीं होने तथा युद्ध में रूस की की आर्थिक स्थिति दयनीय हो गई थी, जिस कारण से जो ना उस क्रांतिकारी बल को ज़्यादा बल मिल गया कि वह युद्ध को छेड़ दे। तो इस तरह से इसका आपको कारण लिखना था।
उसके बाद छठा प्रश्न है कि सर्वहारा वर्ग किसे कहते हैं? तो मोस्ट इंपॉर्टेंट है कि सर्वहारा वर्ग किसे कहते हैं। तो सर्वहारा वर्ग समाज का वैसा वर्ग है जिसमें किसान, मजदूर एवं आम गरीब लोग शामिल होते हैं। इसमें कौन से लोग शामिल होते हैं? तो समाज के वैसे लोग शामिल होते हैं जो किसान होते हैं, या तो मजदूर होंगे या तो आम गरीब लोग होंगे, वो शामिल होते हैं सर्वहारा वर्ग में। मार्क्स के अनुसार सर्वहारा वर्ग मजदूरों तथा श्रमिकों का वर्ग था, जो सुविधा विहीन वर्ग था, उसको कोई सुविधा नहीं नहीं दिया जाता था, जिसे कोई अधिकार नहीं प्राप्त था या पूंजीपति के द्वारा शोषित तथा उपेक्षित वर्ग था। इसका मतलब समझिएगा आप कि जो सर्वहारा वर्ग था वह एक ऐसा वर्ग था समाज का जिसमें किसान मजदूर लोग जो है ना आते थे, और उस वर्ग को लोग जैसे ये सभी किसान मजदूर शहर में काम करने के लिए जाते थे तो वहाँ पर इसे जो है ना कोई सुविधा नहीं मिलता था, ना ही रहने का, ना ही खाने का, ना ही पीने का, कुछ नहीं। तो उसी वर्ग को हम लोग सर्वहारा वर्ग कहते हैं। फिर खूनी रविवार क्या है? तो खूनी रविवार भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो रूस में 9 जनवरी 1905 को लोगों का समूह रोटी दो के नारे के साथ सड़कों पर प्रदर्शन करते हुए सेंट पीटर्सबर्ग स्थित महल की ओर जा रहा था, परंतु जार की सेना इस निहत्थे लोगों पर गोलियाँ बरसाई जिसमें हजारों लोग मारे गए। इसीलिए इस दिन को रूस में खूनी रविवार या लाल रविवार के नाम से जाना जाता है। इसमें क्या हुआ था जानते हैं कि रूस में 9 जनवरी जो है ना, 9 जनवरी 1905 को जो है ना सभी लोग क्या कर रहे थे, तो रोटी दो के नारे के साथ, यहाँ पर थोड़ा सा समझाने का प्रयास करते हैं कि रोटी दो के नारे के साथ, रोटी दो के नारे के साथ जो है ना सभी लोग जुलूस में सेंट पीटर्सबर्ग स्थित महल की ओर जो यहाँ पर ही जा रहे थे। तो जब रूस की सेना को पता चला तो उन्होंने इन सभी लोगों, निहत्थे लोगों पर जो है गोलियाँ बरसाई, और गोलियाँ बरसाया तो सभी को जो है ना निहत्थे लोगों को मौत के घाट उतार दिया और खून ही खून हो गया पूरा। तो इसीलिए इसे हम लोग खूनी रविवार के नाम से जानते हैं। उसके बाद देखिए नेक्स्ट है आपका कि कार्ल मार्क्स के विषय में आप क्या जानते हैं। तो कार्ल मार्क्स के विषय में थोड़ा सा ही आपको यहाँ पर लिखना है कि कार्ल मार्क्स का जन्म जर्मनी के राइन प्रांत के ट्रियर नगर में एक यहूदी परिवार में हुआ था। कार्ल मार्क्स पर रूसो, मॉन्टेस्क्यू एवं हेगेल की विचारधारा का गहरा प्रभाव था। मार्क्स और एंगल्स ने मिलकर 1848 ईस्वी में कम्युनिस्ट पार्टी का जो है कम्युनिस्ट पार्टी में ही एक था, यहाँ पर कम्युनिस्ट पार्टी में ही एक था मैनिफेस्टो अथवा साम्यवादी घोषणा पत्र प्रकाशित किया। मार्क्स ने पूंजीवाद, पूंजीवाद की घोर भर्त्सना और श्रमिकों के हक की बात उठाई। उन्होंने श्रमिकों का बात उठाया। उसने दुनिया के मजदूर, मजदूरों एक हो का नारा दिया। इसमें प्रश्न एक ऑब्जेक्टिव रहता है कि दुनिया का मजदूरों एक हो का नारा किसने दिया, तो कार्ल मार्क्स ने ही दिया था। मार्क्स ने अपने विख्यात पुस्तक दास कैपिटल का प्रकाशन अठारह सौ सड़सठ ईस्वी में किया, जिसे समाजवादियों की बाइबिल कहा जाता है। समाजवादियों की बाइबिल दास कैपिटल पुस्तक को कहा जाता है और यह अठारह सौ सड़सठ ईस्वी में प्रकाशित हुआ था। ये दोनों इंपॉर्टेंट हैं।
फिर है कि रूसीकरण की जो नीति है वह क्रांति हेतु कहाँ तक उत्तरदायी था। तो जो रूसीकरण की नीति थी, ऊपर में इसके दो कारण भी हम लोग देखे हैं, किसान की दयनीय स्थिति और वहाँ के जनताओं का आर्थिक समस्याएँ। तो इसमें पूछा गया है कि उसकी क्रांति जो है ना, रूसीकरण की नीति जो है ना, क्रांति के लिए कैसे उत्तरदायी हो गया, ये भी आप लिख सकते हैं। रूसीकरण के नीति जो है ना क्रांति के लिए एक उत्तरदायी है, तो कारण में ये भी एक पॉइंट लिख सकते हैं। तो इसका यहाँ पूछा गया क्रांति के लिए किस प्रकार से उत्तरदायी था। तो रूस में विभिन्न प्रजातियों के निवासियाँ थे, इनमें स्लावों की संख्या सबसे अधिक थी। जो स्लाव जाति था उसका संख्या सबसे अधिक था। इसके अतिरिक्त फिन, पोल, जर्मन, यहूदी इत्यादि भी थे। ये भिन्न भिन्न भाषा और रीति रिवाज को मानते थे। इसीलिए रूसी सरकार ने देश की एकता के लिए रूसीकरण की नीति अपनाई। जार की नीति थी एक जार, एक चर्च और एक रूस। परंतु रूस का अल्पसंख्यक वर्ग सरकार की इस नीति से व्यग्र हो गया। जार ने देश के सभी लोगों पर रूसी भाषा, शिक्षा और संस्कृति लादने का प्रयास किया। अठारह सौ तिरसठ ईस्वी में इस नीति के विरुद्ध पोलो ने विद्रोह कर दिया, जिसे दबा दिया गया। इस प्रकार रूसी राजतंत्र के प्रति उनका आक्रोश बढ़ता गया। इसमें क्या हुआ कि जो सलाब, जो रूस में है ना, सलाब जातियों, सलाब जन, जनजाति जो था, प्रजाति, उसकी संख्या सबसे अधिक था। तो सरकार क्या किया कि इसी के जितने भी धर्म हो गया, जो मानते थे, जो काम करते थे, इसका जो रीति रिवाज था, अन्य वर्ग से जो पोल, जर्मन, यहूदी पर लाद दिया कि तुम भी सलाब जाति के ही धर्म रीति रिवाज को मानोगे, जिस कारण से ये सभी लोग जो थे अन्य धर्म के लोग इससे नाखुश हो गए, क्योंकि सबको अपना धर्म मानने का अधिकार है। तो इससे नाखुश हो गए, तो इन्होंने जो है ना, इस सबने विद्रोह कर दिया, जिस कारण से ये इसके विद्रोह को भी दबा दिया और ये विद्रोह आगे बढ़ता गया, जो एक क्रांति के रूप में धारण कर लिया, क्रांति का रूप धारण कर लिया। फिर दसवां प्रश्न है कि एक तरफा अनुबंध व्यवस्था क्या थी। तो एक तरफा जो अनुबंध व्यवस्था, एक तरफा मतलब एक तरफ का ही होता है, मतलब किसी एक तरफ को ही ज़्यादा लाभ देना और दूसरे को नहीं देना, उसी वैसी को हम लोग एक तरफा अनुबंध व्यवस्था कहते हैं। इसे आप इस प्रकार से लिख सकते हैं कि वियतनामी मजदूरों मजदूरों से बागानों में एक तरफा अनुबंध व्यवस्था के अंतर्गत काम करवाया जाता था। जो भी वियतनामी मजदूर था उसको बागानों में एक तरफा अनुबंध व्यवस्था के अंतर्गत काम कराया जाता था। इस व्यवस्था में मजदूरों को एकर एकरामा जो है ना, एकराम एकरारनामा के अंतर्गत बागान मालिकों और मजदूर के मजदूरों के बीच होता था, काम करना पड़ता था। इस व्यवस्था में मजदूरों को कोई अधिकार नहीं था, जबकि मालक मालिकों को मालिक के जो ना असीमित अधिकार प्राप्त था। मतलब मालिक उसे जिस तरह से काम करवाना चाहे वह कर सकता था। मजदूर एक तरफा था, वह ना तो आ, कुछ आवाज़ उठा सकता था, ना ही उसके खिलाफ कुछ कर सकता था, वह सिर्फ काम करता था। इसी को हम लोग कहते हैं एक तरफा अनुबंध व्यवस्था। फिर है माइली गांव की घटना का घटना या हत्याकांड की परिचय दीजिए, तो ये भी मोस्ट इम्पोर्टेंट है। माइली दक्षिणी वियतनाम का एक गांव था। माइली जो गांव है यह एक दक्षिणी वियतनाम का एक गांव था, जहां के लोगों का वियतकांग समर्थक मानकर अमेरिकी सेना ने पूरे गांव को घेर कर पुरुषों को मार डाला, औरतों तथा बच्चियों को बंधक बनाकर कई दिनों तक सामूहिक शोषण किया, बलात्कार किया, फिर उन्हें मारकर पूरे गांव में आग लगा दिया। ये घटना आपको याद रखना है। उसके बाद अमेरिकी सेना की इस बर्बरतापूर्वक कार्रवाई की संपूर्ण विश्व में आलोचना भी हुई थी। इसी घटना को इसी घटना को हम लोग माइली गांव की हत्याकांड घटना कहते हैं। और इसमें एक बात ये भी याद रख सकते हैं कि इसमें क्या हुआ था कि सभी को तो जला दिया गया, जितने भी गांव के लोग थे सभी को जला दिया गया, लेकिन उसी बीच जो है ना एक यहाँ पर ही बूढ़ा जिंदा बच गया था जिन्होंने इस घटना को उजागर किया था। उसके बाद नेक्स्ट है बारह नंबर का, सविनय अवज्ञा आंदोलन के क्या कारण थे? तो सविनय अवज्ञा आंदोलन के प्रमुख कारण थे। इसका पहला कारण है आपका साइमन कमीशन का बहिष्कार तथा नेहरू रिपोर्ट को अस्वीकार किया जाना। ये इसका प्रमुख कारण था कि साइमन कमीशन का जो ना बहिष्कार कर दिया और जाके जो नेहरू रिपोर्ट था उसको भी अस्वीकार कर दिया। फिर है उन्नीस सौ उनतीस से तीस की विश्वव्यापी आर्थिक मंदी, ये भी कारण था। फिर भारत में समाजवादी का बढ़ता प्रभाव, गांधी ने ग्यारह सूत्री मांगों को मान, मानने से इरविन को इरविन का इनकार, मतलब गांधी जी जो है ना ग्यारह सूत्री एक समझौता रखा था जिसे इरविन ने नहीं माना, कहा हम इसे नहीं मानेंगे। फिर पूर्ण स्वराज की मांग, ये भी सविनय अवज्ञा आंदोलन का एक प्रमुख कारण था। उसके बाद देखिए अस्थायी बंदोबस्त क्या है, क्या था? तो अस्थायी बंदोबस्त के बारे में लिखना ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो अंग्रेज अंग्रेजों की कृषि नीति में मुख्य रूप से अधिकतम लगान एकत्रित करने के उद्देश्य से बंगाल में अस्थायी बंदोबस्त लागू किया गया था। मतलब अधिक से अधिक कर लेने के लिए उन्होंने बंगाल में अस्थायी बंदोबस्त की नीति लगाया था। इसमें क्या होता था कि जमींदारों को एक निश्चित भू राजस्व सरकार को देना पड़ता था तथा जमींदार किसानों से उससे अधिक लगान वसूल करते थे। इसी को अस्थायी बंदोबस्त कहते हैं। फिर सलम पद्धति की शुरुआत कैसे हुई या सलम पद्धति से आप क्या समझते हैं, इसकी शुरुआत क्यों और कैसे हुई, ये मोस्ट इम्पोर्टेंट प्रश्न है। इसका राइट आंसर होगा कि छोटे, गंदे और अस्वास्थ्यकर स्थानों में जहां फैक्ट्री मजदूर निवास करते थे वैसे आवासीय स्थलों को सलम कहा जाता था। देखिए सलम उसे कहा जाता है जहां पर जो है ना बहुत सारे मजदूर जो एक छोटे से कोने की जगह में, थोड़ा सा चित्र के माध्यम से यहाँ पर समझाना चाहेंगे।
जो मजदूर क्या करता था कि जितने भी मजदूर था वो एक छोटे से रूम में, जिसमें रूम में बहुत सारे मजदूर रहते थे और यह गंदगी से भरा हुआ रहता था और यहाँ पर अस्वस्थकर स्थान था और इसी स्थानों पर वे निवास करते थे। तो इसी जो है ना जितने भी मजदूर थे इसी को सलम कहा गया। उसके बाद देखिए औद्योगिकरण की फलस्वरूप बड़े बड़े कारखानों, कारखाने स्थापित हुए जिसमें काम करने के लिए बड़ी संख्या में गांवों से मजदूर पहुंचाने लगे। वहां रहने की कोई व्यवस्था नहीं थी। मजदूर कारखाने के निकट रहे, इसीलिए कारखाने के मालिकों ने उनके लिए छोटे छोटे तंग मकान बन, बनवाए जिसमें सुविधाएं उपलब्ध नहीं थी। इन मकानों में हवा, पानी तथा रोशनी तथा साफ सफाई की व्यवस्था भी नहीं थी। इस प्रकार औद्योगिकरण के फलस्वरूप स्लम पद्धति की शुरुआत हुई। जो स्लम पद्धति है, जब ये शहर गांव के मजदूरों जो है ना शहर काम करने के लिए गए तो वहाँ पर उसे कोई सुविधा नहीं मिला, ना तो रहने का, ना ही खाने पीने का, एक छोटे से रूम में उसे रहना पड़ता था। तो इसी से स्लम पद्धति की शुरुआत हुई। शहरीकरण से आप क्या समझते हैं? तो शहरीकरण से आप क्या समझते हैं? शहरीकरण एक ऐसी प्रक्रिया है जिसके द्वारा ग्रामीण बस्तियां कस्बा या शहरों में परिवर्तित हो जाता है। इससे एक नई अर्थव्यवस्था उत्पन्न हुई जिसमें कृषि पालनों का स्थान व्यापार, शिल्प और उद्योग के धंधे ने ले लिया। इसी को शहरीकरण कहते हैं, जिसमें जो है ना एक छोटे से गांव ग्रामीण बस्ती जो है वह परिवर्तित होकर शहरों में बदल जाता है, जिसके उपरांत जो है ना वहाँ की अर्थव्यवस्था उत्पन्न होती है। वहाँ पर कृषि पालन, व्यापार, शिल्प, उद्योग की जो है ना बहुत ही अपार मात्रा में इस्तेमाल होने लगता है। फिर है कि बहुराष्ट्रीय कंपनी क्या है, ये भी मोस्ट इम्पोर्टेंट है। बहुराष्ट्रीय कंपनी तो कई देशों में कई देशों में एक ही साथ व्यापार और व्यवसाय करने वाली कंपनियों को बहुराष्ट्रीय कंपनी कहते हैं। मतलब सभी देश के छोटे-छोटे कंपनी आपस में मिलकर काम करते हैं, तो इसी सभी कंपनियों के समूह को ही हम लोग बहुराष्ट्रीय कंपनी कहते हैं। ये बहुराष्ट्रीय कंपनियां पूंजीवादी देशों की बड़ी-बड़ी व्यापारिक और औद्योगिक कंपनियां हैं। फिर है वर्नाकुलर प्रेस एक्ट पारित करने का क्या उद्देश्य था? तो वर्नाकुलर प्रेस एक्ट पारित करने का निम्नलिखित उद्देश्य था। इसमें प्रमुख प्रमुख उद्देश्य हम लोग जानेंगे कि वर्नाकुलर प्रेस एक्ट पारित करने का मुख्य उद्देश्य था सरकार वैसी कोई पत्र पत्रिका अथवा समाचार पत्र को मुक्त रूप से प्रकाशित नहीं हो नहीं जो ना नहीं होने देना चाहता था। मतलब कोई ऐसी पत्रिका को उत्पन्न ही नहीं, मतलब उसे प्रकाशित ही नहीं होने देता था जिससे उसकी सरकार की आलोचना हो, जिसमें जिसमें सरकारी व्यवस्था और नीतियों की आलोचना हो। उसके बाद एक भारत में उभरते राष्ट्रवाद के प्रसार को रोकने के लिए भी नए नए पत्रिकाओं को प्रकाशित होने के लिए सरकार नहीं देते थे, उस पर प्रतिबंध लगाते थे। तो इस तरह से जो है ना आपका पूरा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन क्लियर हुआ। आशा है कि आपको पूरा समझ में आया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।